दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel mobile par school में। दोस्तों आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जीवन परिचय, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है भारतेंदु हरिश्चंद्र का। आप इस जीवन परिचय को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, अभी जो मैं आपको बताने वाला हूं, और आप इसे अच्छे से समझ लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आइए बिना आपका टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इनका जीवन परिचय है। तो क्या है इनका जीवन परिचय हम देखते हैं। देखिए, खड़ी बोली के जनक, आधुनिक हिंदी साहित्य के प्रवर्तक भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म सन 1850 ईस्वी, यहाँ पर ईस्वी आप लिख दीजिएगा, सन 1850 ईस्वी में काशी के एक संपन्न वैश्य परिवार में हुआ था। तो देखिए इसका मतलब क्या, खड़ी बोली के जो जनक कहे जाते थे भारतेंदु हरिश्चंद्र, उनके देखिए आधुनिक हिंदी साहित्य के प्रवर्तक भी कहे जाते थे। और इनका जन्म कब हुआ था? सन 1850 ईस्वी में हुआ था, जो कि काशी में एक संपन्न वैश्य परिवार में हुआ था। देखिए यहाँ पर और हम देखते हैं, यहाँ पर है इनके पिता बाबू गोपाल चंद्र जी, और ब्रैकेट में आप लिख देंगे गिरधर दास। मतलब इनके पिता का नाम क्या था? गोपाल चंद्र जी और गिरधर दास। में आपको दो पॉइंट के लिए देखिए, इनके पिता बाबू राय, बाबू गोपाल चंद्र जी गिरधर दास के उपनाम से कविता लिखा करते थे। और यहाँ पर देखिए अल्पायु में ही इनकी माता पिता की मृत्यु हो गई। अब अल्पायु बोले तो अल्पायु मतलब कम वर्ष, मतलब बहुत ही कम वर्ष में, जब ये बहुत ही कम वर्ष के थे तभी इनके माता पिता का साया इनके सर से हट गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो पॉइंट आपके तीन पॉइंट क्लियर हो गए। यहाँ पर है सन 1850 में यहाँ पर भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जन्म काशी में हुआ था, और जो कि वैश्य परिवार में हुआ था, इनके पिता गोपाल चंद्र जी। और यहाँ पर देख लीजिए इनके कम आयु में ही इनके माता पिता की मृत्यु हो गई थी। और फ्रेंड्स देखिए जो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर हैं, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उस पर आप अंडरलाइन कर दीजिएगा। आप इसको ब्लैक पेन से अंडरलाइन कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर येलो से किया है, बट आप इसको ब्लैक से कर दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए उसके बाद इन्होंने हिंदी, मराठी, बंगला, संस्कृत आदि भाषाओं का ज्ञान घर पर ही प्राप्त किया। ये जो थे इन्होंने हिंदी, मराठी, बंगला, संस्कृत आदि भाषाएं जो थी, ये सभी भाषाएं लेकर और भी भाषाएं थी, इन सभी का ज्ञान, ये ना कॉलेज गए ना स्कूल, इन्होंने डायरेक्ट ये सभी का ज्ञान घर पर ही प्राप्त किया। इतना आप लिखेंगे। उसके बाद आपको लिखना है तेरह वर्ष की आयु में ही बन्नो देवी से इनका विवाह हो गया। जब ये तेरह वर्ष के हुए फ्रेंड्स, जब मतलब तेरह वर्ष आप समझ सकते हैं कितनी छोटी आयु होती है, तेरह वर्ष की आयु में ही बन्नो देवी से इनका विवाह हो गया। इनकी शादी कब हुई? तेरह वर्ष की आयु में। और पूछ ले किसके साथ हुई, तो आप लिखेंगे बन्नो देवी के साथ इनका विवाह हुआ। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स आता है उन्हों यहाँ पर देखिए इन्होंने जगन्नाथपुरी की यात्रा की और बनारस में अपना एक कॉलेज बनाया। ये जो थे इन्होंने जगन्नाथपुरी की यात्रा भी की। जगन्नाथपुरी आपको पता होगा कहाँ है, उसकी यात्रा की, वहाँ पर घूमे। उसके बाद इन्होंने देखिए बनारस में अपना एक कॉलेज भी बनाया, बनारस में एक कॉलेज बनाया।
अब उसके बाद देखिए पैराग्राफ आप चेंज करेंगे। पैराग्राफ चेंज करने के बाद आपको लिखना क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये है इन्होंने 35 वर्ष की अल्पायु में, अल्पायु बोले तो कम वर्ष मतलब छोटी आयु में, जब ये 35 वर्ष के थे तो इन्होंने 175 ग्रंथों की रचना कर चुकी थी। देखिए 35 वर्ष की अल्पायु में 175 ग्रंथों की रचना करके हिंदी साहित्य की महत सेवा की। इन्होंने क्या किया, हिंदी साहित्य की महत बहुत मतलब बहुत ही ज़्यादा सेवा की। तो देखिए फ्रेंड्स, इन्होंने एक दोहा की भी रचना की है। दोहा मैं आपको बताता हूँ। देखिए, निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिनु निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं को सूल। क्या है ये? निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं के सूल। फ्रेंड्स अगर आप एग्जाम में लिखेंगे तो आप इस दोहा को लिख दीजिएगा। इसको आप देखिए ब्लैक पेन से लिखेंगे, ब्लैक पेन से लिखेंगे और यहाँ पर देखिए डबल इन्वर्टेड कॉमा आप कर देंगे, ताकि एग्जामिनर की ये डायरेक्ट माइंड पर जाए कि हाँ बंदे ने मतलब कुछ तो लिखा है जो कि मेन इंपॉर्टेंट है, मतलब इन्होंने पढ़ा है स्टूडेंट ने। तो यहाँ पर इसको आप लिख देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आप वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो। तो देखिए फ्रेंड्स हम देख लेते हैं, यहाँ पर है और इनकी मृत्यु 35 वर्ष की आयु में सन 1885 ईस्वी में हो जाती है। और पूछा जाए इनकी मृत्यु कब हुई तो आप लिखेंगे इनकी मृत्यु 35 वर्ष, 35 वर्ष में इन्होंने 175 ग्रंथों की रचना कर चुकी थी, इतनी के ही आयु में 1885 में हो गए। 1850 से 1885 तक इनका जीवन काल था, कुल मिला के 35 वर्ष। उसके बाद फ्रेंड्स आपको ये लिखना पड़ेगा, एक नंबर का ये भी रहेगा, प्रमुख रचनाएं। अब प्रमुख रचनाएं मतलब इनकी रचनाएं कौन कौन सी है, तो देखिए पहली तो रचना है प्रेम माधुरी। क्या है? प्रेम माधुरी इनकी कविता। उसके बाद देखिए प्रेम प्रलाप, सत्य हरिश्चंद्र और चंद्रावली, जयदेव, भारत दुर्दशा और भी मतलब बहुत सारी इनकी रचनाएं थी। जैसे देखिए प्रेम माधुरी, प्रेम प्रलाप, सत्य हरिश्चंद्र, चंद्रावली, जयदेव, भारत दुर्दशा, बहुत सारी इनकी रचनाएं थी। तो फ्रेंड्स देखिए आपको मैं बता दूं इस पर आप मेन पॉइंट क्या कहेंगे। यहाँ पर जो 35 वर्ष है इसको आप अंडरलाइन, यहाँ पर देखिए मैंने जो मतलब येलो से किया है उसको आपको ब्लैक से अंडरलाइन कर देना है, फिर पूरा ब्लैक से ही आपको लिख देना है। और ये जो दोहा है इसको आप लिख दे, आप लिख देंगे। फ्रेंड्स आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं कर रहे हैं तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएं, क्योंकि इस चैनल पर डेली आपको नए नए वीडियोस मिलती रहती हैं और नए नए वीडियो आपके टॉपिक मतलब आपके सब्जेक्ट से संबंधित रहती हैं, जो वीडियोस रहती हैं आपके क्लास से। बाकी अगर आपको कोई वीडियो बनवानी है, आपको किसी में प्रॉब्लम हो रही है किसी सब्जेक्ट में, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, वो वीडियो मैं बना दूंगा। फ्रेंड्स बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में।